आज अयोध्या में होने वाली कुश्ती महासंघ की सालाना बैठक यानी AGM रद्द हो गई है। खेल मंत्रालय के आरोपों के खिलाफ जाँच पूरी होने तक कुश्ती महासंघ की हर गतिविधि पर रोक लगा दी गई है, यानी पाबंदी है। यानी अगले चार हफ़्ते तक यह बैठक नहीं हो पाएगी। इसके साथ ही गोंडा में चल रहे जिस रैंकिंग मुकाबले में अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह शामिल हुए थे, उसे भी रद्द कर दिया गया है। तो ये अपडेट जाँच पूरी होने तक WFI की हर गतिविधि पर रोक है, पाबंदी है। और आज जो AGM बैठक होने वाली थी अयोध्या के अंदर सुबह 10 बजे, वो पहले ही रद्द की जा चुकी है। क्योंकि आज तय कार्यक्रम के अनुसार आज 22 तारीख को यह बैठक होने वाली थी, लेकिन वो बैठक रद्द। और ये जो तस्वीर आपको दिखा रहे हैं, ये रैंकिंग टूर्नामेंट टल चुका है। ये खिलाड़ी वापस लौट रहे हैं जहाँ से आए थे, जिस राज्य से अपने घरों से ये वापस जा रहे हैं, क्योंकि ये रैंकिंग टूर्नामेंट रद्द हो चुका है। कुश्ती संघ की बैठक भी रद्द हो गई है, रैंकिंग टूर्नामेंट भी रद्द हो गया है। मायूस ज़रूर हैं खिलाड़ी, अपने घरों को लौट रहे हैं। और ज्यादा जानकारी के लिए अपने सहयोगी का रुख करते हैं। हमारे साथ हमारे संवाददाता समर्थ श्रीवास्तव जुड़ चुके हैं। समर्थ, क्या जानकारी मिल पा रही है, क्या है इस वक्त अपडेट? क्योंकि निराश बताए जा रहे खिलाड़ी, तस्वीर हम देख पा रहे हैं, वो वापस लौट रहे हैं अपने घरों को।
आशुतोष, देखिए सबसे बड़ा अपडेट अगर कहा जाएगा तो यही है कि जो असिस्टेंट सेक्रेटरी WFI के हैं विनोद तोमर, उनको कल रात में सस्पेंड कर दिया गया है। इसके अलावा जो तीन दिवसीय कुश्ती का कार्यक्रम गोंडा के नंदिनी नगर में हो रहा था उसको भी कैंसिल कर दिया गया है, जिसकी वजह से आपने जैसा कि दिखाया अभी कि जो खिलाड़ी हैं वो काफी निराश है। उनका कहना है कि एक वेट मेंटेन करना शायद प्रतियोगिता के लिए जरूरी होता है और अब जब नेक्स्ट डेट आएगी उनको दोबारा से उतनी ही मेहनत, उतनी ही कसरत करनी पड़ेगी। हालाँकि कई खिलाड़ी थे, स्पेशली जो हरियाणा बेल्ट के थे, उन्होंने अपने आप बहिष्कार कर दिया था इस पूरे टूर्नामेंट का। तो अगर कहा जाए जो भीड़ जुटती थी नंदिनी नगर में पहले, वो इस बार नहीं जुटी थी। और अयोध्या के इस होटल से इस वक्त मैं रिपोर्ट कर रहा हूं आशुतोष, ये वही होटल है जहाँ पर आज बैठक होनी थी दस बजे पर, क्योंकि यहाँ पर जो डेलीगेट्स हैं उनको यहाँ पर बताया गया था कि बैठक है, सब यहाँ पर आए भी थे, पर फिर एट रैंडम सुबह ये बैठक रद्द कर दी गई।
जी।
आप विजुअल्स अगर देखेंगे तो इस होटल के आपको मैं दिखाऊँगा एक बार कि यही वो द्वार देखिए, यहाँ पर गेस्ट जो हैं वो अलग अलग हैं, वो एक एक करके निकल रहे हैं। कई मेंबर्स से हम लोगों ने बातचीत करने की भी कोशिश करी, उन्होंने अभी तक मुंह नहीं खोला है, कोई भी कुछ नहीं कहना चाह रहा है। वो ये कह रहे हैं कि स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री इस पूरे मामला को देख रही है, आखिरी डिसीजन उनकी तरफ से ही होगा। पर सवाल यह है कि जब स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री देख रही है तो यहाँ पर क्या WFI को सूझी कि उन्होंने यहाँ पर बैठक करने की सोची। और यही रीजन है कि जब ये बैठक हुई और जब तोमर जो है उन्होंने बृजभूषण के सपोर्ट में वहां पर बोला कि हमारे पास ऐसी कोई कंप्लेंट रेसलर की तरफ से नहीं आई है, तब वहां से डिसीजन लिया गया और अनुराग तोमर, माफ कीजिएगा, तो विनोद तोमर को वहां से हटा दिया गया। तो ये बड़ी अपडेट थी क्योंकि यहां पर क्लियर है स्टैंड गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट पूरी तरीके से खिलाड़ियों के साथ खड़ी नजर आ रही है और खिलाड़ियों ने जो जो मांगे करी उनको पूरे करा है। देर रात anuragthakur जब बैठते हैं दिल्ली में बैठक करते हैं, तब जाकर तीन दिन लंबा jantar mantar का प्रोटेस्ट खत्म होता है। और ऐसे में सरकार ऐसा कोई स्टेप नहीं लेना चाहती क्योंकि बृजभूषण सिंह जब नंदिनी नगर के टूर्नामेंट में पहुंचे तब यह कहा गया कि वो एज अ गेस्ट पहुंचे हैं, कि स्पोर्ट्स एंथुसियास्ट के तौर पर पहुंचे हैं।
लेकिन खिलाड़ी भी बहुत कंफ्यूज हैं समर्थ, क्योंकि वो इस प्रतियोगिता में जो अभी रैंकिंग टूर्नामेंट जिसको टाल दिया गया है, रद्द कर दिया गया है, दूसरे दूसरे राज्यों से आए थे, कोई हरियाणा से था, कोई किसी दूसरे स्टेट से, बहुत मायूस नजर आ रहे हैं। उनको अभी वो भ्रम में है कि अब अगली जो ये टूर्नामेंट प्रतियोगिता है उसको कब आयोजित किया जाएगा, कोई अभी इस बाबत जानकारी नहीं मिल पा रही।
आज तो आज तो चार हफ्ते मानकर चलिए एक महीना, उनको पता है कि एक महीने फिलहाल कुछ नहीं होना है और जिस शायद ख्वाब लिए वो यहाँ पर आए थे टूर्नामेंट में, उन्होंने अप्लाई किया था, बताया गया जो फीस उन्होंने दी है वो भी वापस करी जाएगी। पर ठंड में ट्रैवल करना एक बड़ा काम होता है और लोग दूर दूर से आए थे, कोई हरियाणा से आया था, अलग राज्य से आए थे, मध्य प्रदेश से आए थे और ट्रैवल करके यहाँ पहुंचे थे।
चुनौती है।
उन्होंने एक दिन शिरकत भी करी, पर एक दिन बीता उनको पता चला कि अगले दो दिन का कार्यक्रम स्थगित है।
ठीक है समर्थ,
जी।
बहुत शुक्रिया समर्थ। इस खबर पर अपडेट दर्शकों तक जानकारी साझा करने के लिए आप नजर बनाकर रखें।